हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में, जो कि एक बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाली है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखना गाइस। तो जो ये आर्टिकल है, जो ये आर्टिकल हमने लिया है वो लिया है फ्रॉम हिंदुस्तान टाइम्स, जिसमें कि लिखा गया है Intel agencies red flag the use of 52 mobile application that were linked to China, और इनकी कंप्लीट लिस्ट आगे प्रोवाइड की है ऐसे 52 मोबाइल एप्लीकेशंस की जो कि मेड इन चाइना है और इनको रेड फ्लैग यानी कि लाल झंडी दिखा दी गई है। तो इन एप्लीकेशंस को यूज करना डेंजर हो सकता है। अगर आपके पास भी ये एप्लीकेशन जिनका अभी हम देखने वाले हैं कौन-कौन सी वो एप्लीकेशन है, अगर हैं तो आप इसको अनइंस्टॉल कर लीजिए फटाफट और सुरक्षित हो जाइए। ओके फ्रेंड्स, तो the Indian, the Indian intelligence agencies have asked the government to block or advise people to stop use of 52 mobile application that are linked to China. तो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज ने गवर्नमेंट से ये अपील करी है, ये मांग करी है कि ये जो गवर्नमेंट है वो ब्लॉक करे 52 मोबाइल एप्लीकेशन को जो कि चाइना मेड हैं, because they are not safe. ठीक है, तो इन्होंने मांग करी है कि या तो गवर्नमेंट इस चीज़ को बैन करे, ये सारे एप्लीकेशंस को बैन करे जिनकी कि इन्होंने लिस्ट प्रोवाइड कराई है, या जो लोग हैं वो इनको अनइंस्टॉल करें। तो इसके लिए जो है इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से ये मांग उठाई गई है। और जो ये एप्लीकेशंस हैं, ये 52 मोबाइल एप्लीकेशन जो इन्होंने अपनी लिस्ट में इंक्लूड करे हैं, ये सेफ नहीं है बिल्कुल भी, और इनको अपने मोबाइल में रखना भी सेफ नहीं है, because they are extracting a large amount of data outside India, क्योंकि ये जो है लार्ज अमाउंट में जो डाटा है उसको इंडिया से बाहर सेंड कर रही हैं। तो अब बात करते हैं the list of application send by security establishment to government include video conferencing app Zoom, short video app TikTok and other utility app such as UC browsers and और शेयर इट क्लीन मास्टर। तो आप देख सकते हैं ये आ, जो एप्लीकेशंस की लिस्ट इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से भेजी गई है, उसमें कुछ बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर एप्लीकेशंस या बहुत ही ज़्यादा यूज होने वाले एप्लीकेशंस भी इंक्लूडेड हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं जूम ऐप है और short video app TikTok, SHAREit वगैरह जो ये काफ़ी ज़्यादा यूज होते हैं, ये वाले एप्लीकेशन भी इसमें हैं। तो कंप्लीट डिटेल इसकी हमने जो है लास्ट स्लाइड में दी है कि कौन-कौन से वो एप्लीकेशन है जो कि आपके लिए हार्मफुल हो सकते हैं और आपको उनको अनइंस्टॉल कर देना चाहिए। ओके, तो अब जो ये स्टेटमेंट इंटेल की तरफ से आया था, this was also supported by National Security Council secretariat. तो इसमें भी इस बात पे मुहर लगा दी है कि these are not safe for the India security. तो हम जो है इसमें रिस्क नहीं ले सकते हैं National Security के लिए, और uh, इसीलिए National Security काउंसिल सेक्रेटरीट ने भी इस जो इंटेल की ये मांग थी इसमें मोहर लगा दी है और उन्होंने भी इस बात के लिए स्वीकृ स्वीकृति दे दी गई है कि या तो इन ऐप्स को ब्लॉक किया जाना चाहिए Indian government द्वारा या लोगों को जागरूक किया जाना चाहिए कि वो इसको अनइंस्टॉल करके ये सारे एप्लीकेशंस को कूड़े में डाल दें। ओके, तो अब मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाने वाला हूँ कौन-कौन से वो एप्लीकेशंस हैं जिनको कि आपने अनइंस्टॉल कर देना चाहिए फ्रेंड्स, और, और आप ये चीज़ जो है और लोगों को भी भेजिएगा ताकि वो भी जो है अपने एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर सके। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि टिकटॉक इसमें है, we go video, तो आप देख सकते हैं ये पूरी की पूरी जो ये 52 एप्लीकेशंस हैं China made, these can be harmful for you. और जो ये एप्लीकेशंस हैं ये बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन है इसको आउटसाइड इंडिया तक पहुंचा रहे हैं। तो आप यहाँ पर नाम पढ़ सकते हैं, इस लिस्ट को आप देख सकते हैं और आप इसकी स्नैपशॉट खींच के अगर आप देख सकते हैं आराम से कि कौन-कौन से अगर आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड हैं तो आप इसको तुरंत अनइंस्टॉल कीजिए और इस चीज़ को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी और लोगों के साथ भी, और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को इस बारे में जागरूकता हो कि उन्हें कौन-कौन से एप्लीकेशन अनइंस्टॉल करने हैं, कौन-कौन से एप्लीकेशन ऐसे हैं जो चाइना बेस्ड एप्लीकेशन हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस ये कंप्लीट लिस्ट है, तो आप इनको भेज दीजिए फ्रेंड्स। और ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट में बताओ आ, कि कोई आपको इससे रिगार्डिंग डाउट्स हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और don't forget to subscribe our channel, क्योंकि हम इस चैनल में ऐसे ही Current Affairs से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं, तो ये चैनल आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो लाइक करो और शेयर करो इसको अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करो। आज की इस वीडियो में इतना ही। Good bye, see you in next video. Thank you. जय हिंद, जय भारत।